नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 8 मई 2023 के डेली एडिटोरियल एनालिसिस और करंट अफेयर्स एनालिसिस में आपका स्वागत है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज डिस्कस करने वाले हैं? तो जो PDF मैं ऑलरेडी आपको Telegram ग्रुप पे अवेलेबल करवा चुका हूं और मेरी ऐप पे अवेलेबल करवा चुका हूं, वो ये है आपके सामने। जी हाँ, ये PDF ऑलरेडी Telegram ग्रुप पे अवेलेबल है दोस्तों, आप Telegram ग्रुप पे जा सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप का लिंक है। साथ साथ जो मेरी ऐप है, जो लोग ऐप यूज करते हैं उसके स्टडी मटेरियल सेक्शन में भी ये PDF ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, तो वहां पे आप जाके उसको देख सकते हैं। जैसा कि बहुत सारे लोगों की डिमांड थी कि सर हमें स्टैटिक के टॉपिक्स भी चाहिए इनके साथ कोरिलेटेड, तो आज की PDF में मैंने इनफ अमाउंट में स्टैटिक के टॉपिक्स जो कि रेलेवेंट है इन करंट अफेयर्स की न्यूज के साथ, उनको भी यहां पे जोड़ा है। कौन कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं? तो एक तो किंग चार्ल्स के कोरोनेशन से रिलेटेड न्यूज है, इसको यहां पे देखेंगे क्या क्या काम यहां पे किंग चार्ल्स को करने हैं। हालांकि काम कितने भी लिखे हो उनके हाथ में ज्यादा कुछ है नहीं, चूंकि मोनार्की केवल नाम की है। उसके बाद देखो तो चाइना ने अपना एक पोजीशन पेपर रिलीज किया है अफगानिस्तान के ऊपर। तो बेसिकली यहां पे चाइना अफगानिस्तान में अपने आप को सिक्योरिटी गारंटर की तरह दिखा रहा है। मॉस्को फॉर्मेट ऑफ टॉक्स क्या होते हैं, शंघाई कॉपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का बेसिक मोटिव क्या है, इन सब चीजों को यहां पे देखेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो केरला स्टोरी को प्रोपोगंडा को लेके, या फिर कह लीजिए जो भी केरला स्टोरी में दिखाया गया, कुछ लोगों के हिसाब से वो प्रोपोगंडा है, कुछ लोगों के हिसाब से असलियत है। ओवरऑल लोग बोल रहे हैं कि मुस्लिम धर्म के खिलाफ बात बोली जा रही है, कुछ लोग बोल रहे हैं कि नहीं भाई सच में एक्चुअली में हुआ है, कुछ पेरेंट्स सामने आए कि हमारी डॉटर अभी भी इन लोगों के हाथ में है। तो ये सब चीजें इस पर्टिकुलर आर्टिकल के बारे में एक चीज देखेंगे। उसके बाद will the green back will still be green, यहां पे बेसिकली यूएस डॉलर्स की ताकत के बारे में बात हो रही है। अब चूंकि यूएस डॉलर्स की ताकत के बारे में बात हो रही है तो दो स्टैटिक कंसेप्ट, एक closed capital account policy of China को समझने की कोशिश करेंगे, रिजर्व करेंसी क्या होती है इसको समझने की कोशिश करेंगे, इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को डिटेक्ट करने की टेक्नोलॉजी हमें इंप्रूव करनी है, रिसेंट में अभी क्या हुआ है मॉइस्ट हिट एक्टिविटी चलते वो हमें मालूम है। इंपोर्ट एक्सपोर्ट डाटा थोड़ा बहुत यहां पे चेंज किया गया है फरवरी और मार्च के महीने का, इस पर्टिकुलर न्यूज को समझेंगे। उसके साथ साथ रिपब्लिक डे परेड के दिन एक ऑल वुमेन कंटिंजेंट मार्क करेगी, मार्च करेगी, इसके बारे में बात की जा रही है। लेकिन अब हमारी कोई इन्फेंट्री यूनिट ऐसी है ही नहीं जहां पे ऑल वुमेन कंटिंजेंट हो, तो ये कैसे होगा, इसके बारे में बात की जा रही है। सारे इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी में सीसीटीवी कैमरा इंस्टॉल करिए, कौन कौन सी 10 इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है इंडिया की, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो इतनी न्यूज हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज है जापान साउथ कोरिया के बीच में लैंडमार्क टॉक्स। आपको पता होना चाहिए साउथ कोरिया बहुत लंबे समय तक जापान के ऑक्यूपेशन के अंदर था। जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर में यहां पे जापान हारा तब उसने साउथ कोरिया के ऊपर से अपना कंट्रोल छोड़ा। तो अभी कंपनसेशन की बात हो रही है, क्योंकि जब जापान ने साउथ कोरिया के ऊपर कब्जा किया तो वहां बहुत सारे अत्याचार किए। अब उस अत्याचार के बदले में साउथ कोरिया कंपनसेशन मांग रहा है, लेकिन कंपनसेशन थोड़ा अलग तरीके से दिया गया है जिसके चलते साउथ कोरिया के लोग नाराज हैं। तो इस पर्टिकुलर न्यूज को समझेंगे। तो इतने सारे टॉपिक्स आज डिस्कस करने के लिए आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आप एक बार मेरी ऐप चेकआउट कर लीजिए, Harshit Dwivedi Education. वहां पे मैंने एक कोर्स बना रखा है यूपीएससी क्रैश कोर्स, जिसमें ओवरऑल मैंने Test Series भी आपके लिए अवेलेबल करवाई है। जो लोग इस बार का प्रीलिम्स का एग्जाम दे रहे हैं दो से तीन दिन में वो पूरा का पूरा करंट अफेयर्स रिवाइज कर सकते हैं। ऑब्वियसली बात है, अभी लोग थोड़ा सा नर्वस होंगे, एकदम से एग्जाम सर पे आ चुका है, कैसे चीजों को रिवाइज करें। तो करंट अफेयर्स का एक होलिस्टिक कोर्स मैंने बनाया, उसके साथ साथ मैंने जो जीके टॉपिक्स हैं उनको कोरिलेट किया है, आपके लिए एक बहुत होलिस्टिक Test Series लेके आया हूं। तो काफी सारी चीजें आपको इस पर्टिकुलर क्रैश कोर्स में मिल जाएंगी, बहुत ही ऑप्टिमम कास्ट पे क्रैश कोर्स अवेलेबल है। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, आप एक बार जाके इस कोर्स को चेकआउट कर सकते हैं। तो चलिए भाई, बिना टाइम वेस्ट किए हम आज के अपने इस एडिटोरियल एनालिसिस को शुरू करते हैं। ठीक है भाई, सबसे पहले हम लोग यहां पे कौन सा आर्टिकल डिस्कस करने वाले हैं, तो भाई position paper China's image and what it means, इसको एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे बेसिकली इंटरनेशनल रिलेशंस में कैसे चाइना अपने आप को पोजीशन कर रहा है, कैसे अफगान इशू में और बाकी इश्यूज में अपने आप को वो इंपॉर्टेंट दिखाने की कोशिश कर रहा है और इससे इंडिया को किस प्रकार से खतरा हो सकता है, इन सब चीजों के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। तो देखिए, इसी साल अप्रैल 12-13 को जो फॉरेन मिनिस्टर है पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना के किन गांग, वो अपने counterparts from Russia, Iran, Pakistan, Tajikistan, Turkmenistan और उज्बेकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर्स के साथ मिले समरकंद में। ठीक है, ये सब अफगानिस्तान की नेबरिंग कंट्रीज हैं। और ओवरऑल यहां पे बीजिंग ने, मतलब चाइना ने एक पोजीशन पेपर रिलीज किया है on its policy on Afghanistan. इसका टाइटल है China's position on the Afghan issue. तो इस पर्टिकुलर पोजीशन पेपर में चाइना यह दिखाने की कोशिश कर रहा है कि वो अफगान की क्राइसिस को किस प्रकार से एड्रेस करेंगे, कैसे तालिबान के साथ अपने एंगेजमेंट को बढ़ाएंगे। ओवरऑल इंटरनेशनली चाइना पूरी दुनिया में अपने आप को किस प्रकार से पोर्ट्रे कर रहा है, ये सब चीजें ओवरऑल यहां पे की जाती है। देखिए, चाइना ओवरऑल इस पोजीशन पेपर को दिखाने की कोशिश इस प्रकार से कर रहा है कि देखिए अफगानिस्तान में हम लोग इंटरवीन करके रियल में अफगानिस्तान का डेवलपमेंट करना चाहते हैं, ना कि यूएस की तरह अपना मतलब निकालना चाहते हैं। देखिए चाइना की पॉलिसी किस प्रकार से थ्री रिस्पेक्ट्स और थ्री नेवर्स पे एसोसिएटेड। थ्री रिस्पेक्ट मतलब इंडिपेंडेंस, सोवरेनिटी और टेरिटोरियल इंटीग्रिटी ऑफ अफगानिस्तान की हम इज्जत करते हैं। और थ्री नेवर्स मतलब इंडिपेंडेंट चॉइस है अफगानिस्तान के रिलीजियस सेंटिमेंट है लोगों के, अफगानिस्तान के नेशनल कस्टम्स है अफगानिस्तान के लोगों को, हम उसमें इंटरफियर नहीं करते। देखिए अफगानिस्तान के करंट सेटअप को चाइना सपोर्ट करेगा, क्योंकि चाइना का भी करंट सेटअप कुछ ऐसा ही है। अफगानिस्तान में तालिबानी लीडर्स हैं, they are not democratic, they are totalitarian rulers. उसी प्रकार से चाइना के अंदर भी टोटलिटेरियन रूलर्स हैं। तो डेमोक्रेसी के किसी भी कंसेप्ट को चाइना प्रमोट नहीं करेगा, वो अपने कैपिटलिस्टिक, अपने आप कह लो तानाशाही वाले राज्य को भी एक प्रकार से रिप्रेजेंटेटिव दिखाने की कोशिश करेगा और वही इस पर्टिकुलर ये पेपर के थ्रू चाइना प्रूव करने की कोशिश कर रहा है। ठीक है, फिर यहां पे चाइना क्या बोला अपने पोजीशन पेपर में कि अफगानिस्तान पीरियड ऑफ टर्बुलेंस से बाहर निकल रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स बैक्ड गवर्नमेंट वहां पे ज्यादा चल नहीं पाई, वेस्ट का फेलियर रहा है, वेस्ट अफगानिस्तान के अंदर अपने किसी भी कमिटमेंट को पूरा नहीं कर पाया है, हम ओवरऑल चीजों को यहाँ पे सॉर्ट आउट करने की कोशिश करेंगे, डेमोक्रेसी की ये कहीं से भी बात करनी है। फिर ये बोल रहे हैं कि यूएस ने यूनिलैटरली अफगानिस्तान के ऊपर सैंक्शंस लगा रखे हैं, तो चाइना चाहता है कि अफगानिस्तान के ऊपर से सैंक्शंस लगाए जाएं, जो भी फॉरेस्ट रिजर्व अफगानिस्तान के वो उनको प्रोवाइड किए जाएं उनकी डेवलपमेंट के लिए। ओके, फिर आगे क्या बोला जा रहा है कि भाई दुनिया को, इंटरनेशनल कम्युनिटी को अफगान इशू देखना चाहिए in a comprehensive, balanced and objective manner.
चाइना चाहता है कि जो रीजनल ग्रुपिंग्स हैं जिसमें यूएस वगैरह नहीं है वो ज्यादा एक्टिवली इन्वॉल्व हो अफगानिस्तान की क्राइसिस में, अफगानिस्तान की सिचुएशन में, जैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन हो गया, मॉस्को फॉर्मेट डायलॉग हो गया, China Afghanistan Pakistan trilateral foreign ministers की मीटिंग हो गई। अब इस कंटेक्स्ट में दोस्तों ये मॉस्को फॉर्मेट ऑफ टॉक्स क्या है ये यहाँ पे समझना आपके लिए जरूरी हो जाता है। तो हम लोग आ जाते हैं अपनी स्टैटिक टॉपिक की इस पर्टिकुलर PDF पे, जहां पे मैंने आपको हल्का फुल्की चीजों की जानकारी दे रखी है। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं घुसना है, बट हल्का फुल्का हमें मालूम होना चाहिए। तो देखिए मॉस्को फॉर्मेट ऑफ टॉक्स ये इनिशिएट किए गए थे 2017 में and they were formed on the basis of six party mechanism. तो शुरू शुरू में छह कंट्रीज मिलकर ये मॉस्को फॉर्मेट ऑफ टॉक्स में पार्टिसिपेट कर रही थी। इसमें रशिया था, अफगानिस्तान था, चाइना था, पाकिस्तान था, ईरान था, इंडिया था। लेकिन बाद में ओवरऑल और कंट्रीज इस प्रकार की टॉक्स में आके एंगेज करने लगी, खासकर जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं जिनकी अफगानिस्तान के साथ बाउंड्री लगती है। समझ गए? तो 2021 में जब मॉस्को फॉर्मेट ऑफ टॉक्स की मीटिंग हुई थी तो 10 नेशंस इसमें इन्वॉल्व थे, India, China, Pakistan, Iran, Central Asian republics. अब क्या है, 2022 में तो रशिया यूक्रेन का वॉर छिड़ गया, तो मॉस्को का इन्वॉल्वमेंट सीधे सीधे अफगानिस्तान की पॉलिसी में थोड़ा कम हो गया है। मॉस्को यूक्रेन वॉर में, रशिया यूक्रेन वॉर में इस समय पे ज्यादा इन्वॉल्व है। फिर एससीओ के स्ट्रक्चर के अंदर बातचीत करने की बात की जा रही है विद रिस्पेक्ट टू अफगानिस्तान। तो भाई एससीओ क्या है यहां पे समझने की कोशिश करते हैं। तो एक permanent inter governmental international organisation है, Eurasian political economic military organisation है, पीस सिक्योरिटी स्टेबिलिटी को मेंटेन करता है रीजन में। 2001 में क्रिएट हुआ था, इसका चार्टर साइन हुआ था 2002 में, फोर्स में आया था 2003 में। अब अगर देखो तो जब एससीओ बना 2001 में, उससे पहले एक ऑर्गेनाइजेशन हुआ करता था जिसका नाम था शंघाई फाइव। उसमें था चाइना, किर्गिस्तान, रशिया, तजिकिस्तान और कजाकिस्तान। उसके बाद इस शंघाई फाइव में एंट्री हुई किसकी? उज्बेकिस्तान की, और इसका नाम रख दिया गया शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। बाद में इंडिया, पाकिस्तान इसके मेंबर बने 2017 में, ईरान मेंबर बना सितंबर 2021 में। ठीक है, तो हमने हल्की फुल्की इंफॉर्मेशन ली यहाँ पे इस पर्टिकुलर फॉर्मेट के बारे में। तो बेसिकली ओवरऑल बीजिंग यहाँ पे कह रहा है कि हमें नेबर्स के लिए म्यूचुअल रिस्पेक्ट रखनी चाहिए, गुड लेबरली रखना चाहिए, और इस समय पे चाइना में जो कुछ भी हो रहा है, जो भी टर्मोइल है, उसको मल्टीपल क्राइसिस का हिस्सा बता रहे हैं। ये बता रहे हैं कि यूएस ने किस प्रकार से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को एब्डिगेट किया अफगानिस्तान में, हम अफगानिस्तान के साथ एंगेज करके अपने सिक्योरिटी इकोनॉमिक इंटरेस्ट बढ़ाएंगे, साथ साथ अफगानिस्तान की इकोनॉमी और सिक्योरिटी को भी एक पुश देंगे। देखिए चाइना के लिए अफगानिस्तान इंपॉर्टेंट है। चाइना को अगर अपनी धरती पे टेररिज्म आने से रोकना है तो उन्हें अफगानिस्तान के साथ अच्छे रिश्ते बनाने ही पड़ेंगे, क्योंकि ईस्ट तुर्किस्तान इस्लामिक मूवमेंट जो कि वेस्टर्न, साउथ वेस्टर्न चाइना को अफेक्ट करता है, इसको सपोर्ट मिल सकता है तालिबान बेस्ड ग्रुप के चलते। तो अपनी काउंटर टेररिज्म कैपेबिलिटीज को बढ़ाने के साथ साथ अफगानिस्तान के अंदर अपना दबदबा बनाना भी चाइना के लिए बहुत ज्यादा जरूरी है, और उसके लिए उनका एक वो है, मतलब टूल है जिसका नाम है बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव। इस बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू चाइना बहुत हद तक इन्वेस्टमेंट्स कर रहा है पूरी दुनिया में, अफगानिस्तान में भी करेगा। वो अलग बात है कि खूब सारा पैसा यहाँ खत्म कर दे चाइना और कल की डेट में तालिबान के लीडर जी जिनपिंग को टाटा बाय बाय बोल दें, बोल दे तुमने पैसा खत्म किया तुम निकलो यहाँ से, तो कुछ भी हो सकता है। देखिए चाइना यहाँ पे एक पीस मेकर की तरह उभर के आ रहा है, सऊदी अरेबिया ईरान के बीच में भी डील कराई है, तालिबान के साथ भी लगातार एंगेज करने की कोशिश कर रहा है। लॉन्ग टर्म में तालिबान के साथ ये जो वेंचर है चाइना का वो कितना यूजफुल होगा ये तो भाई देखिए आगे आने वाले समय में ही पता चलेगा। अभी के लिए तो जो बातें हुई हैं वो हमने यहाँ पे डिस्कस की। फिर नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आपको साइड में ही नजर आ रहा है, न्यू किंग्स न्यू थिंग्स। यहां पे बात हो रही चार्ल्स थ्री की, ठीक ना भाई। सत्तर साल में, पिछले सत्तर साल में एक कोरोनेशन हुआ है, लैविश सेरेमनी हुई रिसेंटली अभी इंग्लैंड में, तेईस सौ गेस्ट आए थे, including more than hundred heads of state आए थे चार्ल्स थ्री की कोरोनेशन में। चार्ल्स थ्री को किंग ऑफ यूनाइटेड किंगडम बना दिया गया, ओके। और लास्ट सितंबर में ये प्लान प्ले में आ गया था, क्योंकि किंग चार्ल्स की जो मदर थी क्वीन एलिजाबेथ टू, इनका देहांत हो गया था। सात डेकेड्स तक क्वीन एलिजाबेथ टू ने यहां पे राज किया, ठीक है ना भाई। अब देखो अगर आप कॉमनवेल्थ के आइडिया की बात की जाए, कॉमनवेल्थ के, तो कॉमनवेल्थ के आइडिया को दुनिया में आज की डेट में बहुत सारी कंट्रीज अपोज कर रही हैं। इनफैक्ट यूके की तो जो पब्लिक है ना, जो ब्रिटेन से, वो भी ओवरऑल मोनार्ची के प्रति अपना उतना एसोसिएशन आज की डेट में समझते नहीं, बट फिर भी मोनार्ची अपने आप को पॉजिटिव लाइट में लगातार डिस्प्ले करने की कोशिश करती रहती है। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो रॉयल फैमिली के लोग हैं, इनको लगातार बोला जाता है कि आप अपनी पब्लिक इमेज को सुधार के रखें, आप गुड सेमेरिटेरियंस बने। तो यहां पे गुड सेमेरिटेरियन बनने की कोशिश कर रहे हैं किंग चार्ल्स। जैसे फॉर एग्जांपल किंग चार्ल्स समय समय पे कोशिश करते रहते हैं कि सस्टेनेबल इकोसिस्टम्स को ब्रिटेन में बढ़ाया जाए, जो आपके पार्क्स और नेचुरल रिजर्व्स हैं उनको यूके के अंदर मेंटेन किया जाए, इनके ट्रस्ट के अंदर इन पार्क्स वगैरह का ध्यान रखा जाता है, ठीक है ना भाई। डिसएडवांटेज जो यूथ हैं यूके के अंदर, उनकी अक्सर कर मदद करते हुए नजर आते हैं आपको king Charles. Social welfare spaces में, क्लाइमेट पॉलिसीज में किंग चार्ल्स का कहीं एक ना कहीं एक पॉजिटिव रोल आपको नजर आता है। उसके साथ साथ देखो तो इस समय पे किंग चार्ल्स ने अपने कोरोलेशन में बहुत सारी आप कह लो एसिमिलेटिव एक्टिविटीज दिखाया, जैसे कि स्कॉटलैंड की जो फर्स्ट मिनिस्टर हैं हुमजा यूसुफ, वो यहाँ पे इनके कोरोनेशन में प्रेजेंट थे। ऋषि सुनाक ने बाइबल से पढ़ के इनका कोरोनेशन किया, कुछ ब्लैक लोग इनकी कोरोनेशन में प्रेजेंट थे। तो मतलब ओवरऑल एक इंक्लूसिव प्रकार का माहौल यहाँ पे किंग चार्ल्स ने दिखाने की कोशिश की, एक मैसेज भेजा है कि यूके के दरवाजे भाई सबके लिए खुले हुए हैं यहाँ पे। हालांकि इस क्राउन फैमिली में कुछ इंटरनल डिसेंशंस भी हैं, जैसे कि किंग चार्ल्स के जो छोटे बेटे हैं प्रिंस हैरी, वो ओवरऑल ब्रिटेन की रॉयल फैमिली के बाउंडेशंस को छोड़ के अपनी अमेरिकन वाइफ के साथ यूएस में सेटल हो चुके हैं कैलिफोर्निया में। तो इन डिसेंशंस को भी you know resolve करने की जरूरत है, चूंकि मैं आपको बता दूं यूके के अंदर ओके ये जो रॉयल फैमिली के लोग होते हैं उनके ऊपर बहुत प्रकार के आप कह लो रिस्ट्रिक्शंस वगैरह लगाए जाते हैं।
तो यहाँ पे किंग चार्ल्स को अपनी इमेज भी अच्छी करनी है। पोस्ट ब्रेग्जिट कॉन्टेक्स्ट में यूके की इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए स्टेप्स भी लेने, हालांकि इनकी कोई लीगल रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, बट ये नाम के मोनार्च है, बट नाम का मोनार्च बनने के लिए भी आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि आप ग्राउंड लेवल पे यूजफुल हो। उसके साथ साथ कुछ कॉमनवेल्थ नेशन जैसे कि Antigua and Barbuda, Australia, Bahamas, Belize, Grenada, Jamaica, Saint Nevis, इनके मोनार्च अभी भी ओवरऑल किंग चार्ल्स हैं। तो ये कंट्रीज किंग चार्ल्स को अपना मोनार्क एक्सेप्ट करें, इसके लिए यहाँ के रिस्पेक्ट में भी कुछ एक्सपेक्ट किया जाता है किंग चार्ल्स से, वो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे वो आगे आने वाले समय में पता चलेगा। ठीक है भाई, तो ये हमने यहाँ पे बात की। केरला स्टोरी के रिस्पेक्ट में बात की जाए तो केरला स्टोरी को लेके आपको पता ही है कि भाई देश भर में भीषण बवाल हो रहा है। बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये पर्टिकुलर जो फिल्म है ये एक संघ परिवार का प्रोपोगंडा है, बीजेपी का प्रोपोगंडा है। बहुत सारे लोगों ने इस पर्टिकुलर मूवी की स्क्रीनिंग को रोकने की कोशिश की, बैन कराने की कोशिश की। केरला और मद्रास की हाई कोर्ट में केस यहाँ पे फाइल हुए, सुप्रीम कोर्ट में केस फाइल हुए, बट किसी भी पर्टिकुलर कोर्ट ने ओवरऑल इन केसेस को एंटरटेन नहीं किया। केरला स्टोरी मूवी रिलीज हुई, शुरू में तो ये बोला गया कि केरला स्टोरी मूवी आपने देखी नहीं है, इसमें इस्लाम के अगेंस्ट ज्यादा कुछ है नहीं। मूवी देखने के बाद ही पता चलता है कि डायरेक्ट इस्लाम के अगेंस्ट कुछ नहीं है। हालांकि एक मोडस ऑपरेंडी को दिखाया गया है जहां पे ओवरऑल गुलिबल यंग गर्ल्स को पहले उनका धर्म परिवर्तन किया जाता है, जिनका धर्म परिवर्तन नहीं किया जाता है उनसे जबरदस्ती धर्म परिवर्तन कराया जाता है, और अगर वो करने से मना कर देती हैं तो उनके खिलाफ बहुत गलत गलत काम किए जाते हैं। और धर्म परिवर्तन कराने के बाद इनको सीरिया, इराक, अफगानिस्तान भेज दिया जाता है आईसिस के लड़ने के लिए। और जब ये वहां पे औरतें जाती हैं आईसिस के लड़ने के लिए तो वहां पे उनको एक सेक्स स्लेव की तरह ट्रीट किया जाता है, एक नौकर, एक गुलाम की तरह ट्रीट किया जाता है। और इस पर्टिकुलर मूवी ने क्लेम किया कि बत्तीस हजार लड़कियां मिसिंग है। सबसे पहले तो क्वेश्चन इस बात के ऊपर उठ रहा है कि क्या बत्तीस हजार लड़कियों को कन्वर्ट करके आपने ओवरऑल आईसिस के लड़ने के लिए इराक, सीरिया में भेज दिया? देखिए, दो तीन तरीके की चीजें होती हैं। इंडिया के अंदर एक चीज चलती है लव जिहाद। यूपी के अंदर और बहुत सारे राज्यों के अंदर लव जिहाद के अगेंस्ट कानून पास है। लव जिहाद का अमूमन मतलब यह बताया जाता है कि आप धर्म परिवर्तन करा के ओवरऑल अपने धर्म का नंबर बढ़ाने की कोशिश करो, शादी के बेसिस पे आप धर्म परिवर्तन करवा दो, ठीक है ना। तो एक मुस्लिम लड़के ने एक हिंदू लड़की से शादी कर ली, उसका धर्म परिवर्तन करवा दिया, ठीक है, तो इसको लव जिहाद बोला गया इंडिया में बहुत सारी जगहों पे। लेकिन इस पर्टिकुलर मूवी में एक अलग ही चीज दिखाई गई। इस पर्टिकुलर मूवी में दिखाई गई है कि उस लड़के का उस लड़की से शादी करने का कोई इंटेंट ही नहीं था, वो तो बस उसको शादी करके ओवरऑल धर्म परिवर्तन करा के सीरिया भेजने की प्लानिंग थी। तो ये हो रहा था यहां पे। तो केरला के अंदर मुस्लिम्स के अगेंस्ट एक प्रोपागेंडा यहां पे शुरू किया गया, ऐसा कुछ यहां पे बताया जा रहा है। अब जो कुछ भी इस पर्टिकुलर मूवी में दिखाया गया, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि हो सकता है कुछ केसेस में हुआ हो, क्योंकि बहुत सारे माँ बाप भी अभी सामने निकल के आए हैं, बहुत सारी लड़कियां यहां पे सामने निकल के आई हैं जो कि एक्सेप्ट कर रही है कि हाँ भाई हमारे साथ ऐसा हुआ है। बट फिर सवाल वही उठता है कि क्या बत्तीस हजार लड़कियों के साथ ऐसा हो गया? तो ये सब चीजें हैं। अब इस पर्टिकुलर फिल्म की स्क्रीनिंग को लेकर जब बवाल हुआ तो सरकार तो फिल्म की स्क्रीनिंग रोक नहीं सकती, आपको पता होना चाहिए। एक बार central board for film certification ने फिल्म को अप्रूवल दे दिया तो राज्य की सरकारें उसको ब्रॉडकास्ट करने से नहीं रोक सकती। इसके बारे में मैंने एक अलग से वीडियो भी समझा के आपको बताई थी।
ठीक है, तो राज्य की सरकारों ने तो मूवी को बैन नहीं किया है, लेकिन तमिलनाडु और केरला के थिएटर ने खुद ही मूवी बैन कर दी है। रीजन बीइंग कि भाई काफी धरना प्रदर्शन हो रहा है और मॉल के बाहर खड़े होकर, मूवी थिएटर के बाहर खड़े होकर बहुत सारे लोग एक्टिविस्ट कर रहे हैं, मतलब नारे वगैरह लगा रहे हैं, तो जो बिजनेसमैन होता है वो तो भाई डर जाता है, उसको लगता है कि यार क्या ही मतलब है, बेकार में क्यों कंट्रोवर्शियल चीजों में पड़ रहे हो। तो इस प्रकार की चीजें हो रही हैं। तो यहाँ पे ओवरऑल ये बताया जा रहा है कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज रेडिकलाइजेशन के अगेंस्ट एक मोर्चा खोलने के लिए इस पर्टिकुलर मूवी को दिखा के अपना पॉलिटिकल उल्लू सीधा करने की कोशिश कर रहे हैं। अब देखिए ये देश कितनी मैच्योर डेमोक्रेसी है वो इस बात पे डिपेंड करेगा कि हमारे जैसे लोग इस पर्टिकुलर मूवी को किस प्रकार से लेते हैं। देखिए ओवरऑल इस प्रकार की मूवी देख के किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी के अगेंस्ट एक माइंडसेट बना लेना, ये एक इमेच्योर इंसान की आप कह लो साइन होगा। आपके अंदर दिमाग होना चाहिए हमेशा एक इंडिविजुअल को उसके ट्रेट्स के साथ असेस करने का। वो किसी एक पर्टिकुलर धर्म का इस बेसिस पे आप उस इंडिविजुअल को असेस कर लो और अपने डिसीजन लेने लगो, ये गलत बात है। आप तो ब्यूरोक्रेसी की तैयारी कर रहे हो, आपके अंदर तो एक पॉलिटिकल मैच्योरिटी होनी चाहिए, और वो पॉलिटिकल मैच्योरिटी इसी बात में ही है कि आप ओवरऑल एक इंडिविजुअल का असेसमेंट अपने एक्सपीरियंस के बेसिस पे करोगे, ना कि किसी दूसरे के कह देने भर के बेसिस पे या किसी की प्रोपेगेंडा के बेसिस पे। दूसरी चीज, जो कुछ भी इस पर्टिकुलर मूवी में दिखाया गया है, अगर वो एक केस में भी सही बैठा है तो उसके बारे में लोगों को अवेयरनेस देना जरूरी है, ताकि आगे आने वाले समय में कोई भी गुलिबल इंडिविजुअल इस प्रकार की एक्टिविटी का शिकार ना बने। तो दोनों फैसेट्स हमको देखने हैं। हम सोचे कि हम दोनों ही फैसेट्स को सीधे सीधे बंद कर देंगे, सामने आने नहीं देंगे चीजें किसी की, वो फिर एक गलत अप्रोच हो जाएगी। आपका इसके बारे में क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। ठीक है भाई, फिर अगली न्यूज पे चलते हैं। Will the green back will still be green? यहां पे बेसिकली यूएस डॉलर्स की बात की जा रही है। ओके, यूएस डॉलर्स की क्या बात की जा रही है? तो चाइना, रशिया और इंडिया इस समय पे बातचीत कर रहे हैं कि कैसे ओवरऑल यूएस डॉलर के ऊपर डिपेंडेंस कम की जाए और कैसे अपनी डोमेस्टिक करेंसीज में ट्रेड वगैरह को बढ़ाया जाए। देखिए यूएस डॉलर प्रेफर्ड करेंसी है इंटरनेशनल ट्रेड की, इसको रिजर्व करेंसी भी बोला जाता है। अब सवाल उठता है कि sir what is reserve currency? तो एक बार के लिए हम लोग अपने स्टैटिक पे जो मैंने आपके लिए नोट्स बना रखे हैं उस पे आ जाते हैं। जी हाँ, रिजर्व करेंसी क्या होती है भाई? देखिए, reserve currency are large quantity of currency maintained by central bank and other major financial institutions to prepare for investments, transaction, internet debt publication. जैसे for example Reserve Bank of India के पास जो फॉरेक्स रिजर्व है, उस फॉरेक्स रिजर्व में यूएस डॉलर भी है, उस फॉरेक्स रिजर्व में यूरो भी है, तो वो एक प्रकार की रिजर्व करेंसी होगी। तो कल की डेट में हमें फॉरेन मार्केट से कुछ खरीदना है तो हम उस पर्टिकुलर रिजर्व करेंसी में पेमेंट कर सकते हैं। और जो हमारे पास गोल्ड रिजर्व है, ऑयल है, उसको भी हम रिजर्व करेंसी में डिनोट करते हैं। जैसे जब हम बोलते हैं कि हमारे पास साढ़े पांच सौ बिलियन डॉलर का फॉरेक्स रिजर्व है, तो उस साढ़े पांच सौ बिलियन डॉलर में यूरो की भी वैल्यू जुड़ी है, डॉलर की भी वैल्यू जुड़ी है, जो हमारे पास गोल्ड है उसकी भी वैल्यू जुड़ी है। तो ये होती है रिजर्व करेंसी। हमारी डोमेस्टिक करेंसी के अलावा पूरी इंटरनेशनल मार्केट में हमारी क्रेडिबिलिटी को दिखाने के लिए और कौन सी करेंसी हमारे पास अवेलेबल है उसको हम रिजर्व करेंसी बोल देते हैं।
ठीक है, अब वापस आते हैं यहां पे। तो यूएस डॉलर पूरी दुनिया में प्रेफर्ड करेंसी मानी जाती है भाई इंटरनेशनल ट्रेड के लिए, ठीक है ना। और इसको रिजर्व करेंसी भी यहां पे बताया गया, किसी भी इंटरनेशनल एग्रीमेंट में रिजर्व करेंसी आपकी यूएस डॉलर होती है। तो क्या इसको बाकायदे प्रॉपर पॉलिसी के थ्रू रिजर्व करेंसी बनाया गया? जी नहीं दोस्तों, किसी इंटरनेशनल एग्रीमेंट या पर्पसफुल पॉलिसी से रिजर्व करेंसी नहीं बनी है डॉलर। डॉलर इसलिए रिजर्व करेंसी बनी है क्योंकि यूएस पूरी दुनिया में एक बहुत ही स्ट्रांग फाइनेंशियल सिस्टम बन के उभरा है। यूएस की फाइनेंशियल प्रोग्रेस के बारे में सबको पता है, one of the strongest, in fact सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट इकोनॉमी है, सबसे डीप फाइनेंशियल सिस्टम है, सबसे स्टेबल सरकार है उसकी। ऐसा नहीं है कि यूएस डॉलर को कभी किसी ने कंपटीशन नहीं दिया। ग्रेट ब्रिटेन पाउंड ने, यूरो ने कुछ समय के लिए यूएस डॉलर को कंपटीशन दिया है, बहुत बहुत लंबा कंपटीशन नहीं दे पाया। अगर आप देखो तो यूएस का कंपटीशन बढ़ा है। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की रिपोर्ट्स अगर आप देखोगे तो 1970s में जो भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व हुआ करते दुनिया भर के 80% यूएस डॉलर में होते थे। 2022 तक ये नंबर 60% आ गया है, लेकिन 60% के आसपास कोई दूसरी करेंसी नहीं है। थोड़ा बहुत ओवरऑल देखो तो यूरो कंट्रीब्यूट करता है, ओके, जो बचा हुआ 40% है उसमें से 20% यूरो अकाउंट करता है। कुछ और करेंसीज भी उठ के आ गई, जैसे ऑस्ट्रेलिया का डॉलर, कनाडा का dollar, Swedish krona, South Korean won, इन सब ने कहीं ना कहीं इंटरनेशनल स्पेस को खींचा है, लेकिन कोई भी इस समय पे यूएस जितना क्लोज नहीं पहुंच पाया, यूएस डॉलर जितना क्लोज नहीं पहुंच पाया। फिर बात की जा रही है यहां पे चाइना की। चाइना की रेनमिनबी करेंसी भी तो काफी इफेक्टिव है। चाइना का इतना बड़ा आप कह लो कंट्रीब्यूशन है इंटरनेशनल एक्सपोर्ट्स में, तो रेनमिनबी जो युआन है चाइना का, उसको भी तो रिजर्व करेंसी की तरह इस्तेमाल किया जा सकता है। बट एक प्रॉब्लम है दोस्तों, चाइना फॉलो करता है closed capital account policy. China की क्लोज्ड कैपिटल अकाउंट पॉलिसी के चलते ओवरऑल चाइना के अंदर से और चाइना के बाहर पैसे को बड़े आराम से मूव नहीं किया जा सकता। तो करंट अकाउंट कन्वर्टिबिलिटी और capital account convertibility of Chinese yuan, इसमें बहुत सी रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई हैं चाइनीज सरकार के द्वारा। इसलिए ओवरऑल चाइना की करेंसी को बड़े स्केल पे रिजर्व करेंसी की तरह इस्तेमाल नहीं किया जा सकता अनटिल एंड अनलेस चाइना खुद ये चाहे। अगर आप देखो तो आज की डेट में रशिया के पास बहुत ज्यादा रिजर्व्स हैं युआन के, क्योंकि चाइना चाहता है कि हाँ भाई ओवरऑल रशिया के अंदर चाइनीज युआन का यूज हो, समझ गए। तो ओवरऑल एक पर्टिकुलर करेंसी किस हद तक इंटरनेशनल रिजर्व करेंसी की तरह इस्तेमाल हो सकती है, ये इस बात पे भी बहुत डिपेंड करेगा कि वो पर्टिकुलर कंट्री ऐसा चाहती भी है कि नहीं चाहती। अब फॉर इंडिया के रिस्पेक्ट में बात की जाए, अभी कल ही एक पर्टिकुलर वीडियो मैंने आपको बता के बताया था कि किस प्रकार से रशिया इस समय पे इंडिया से बहुत हद तक फ्रस्ट्रेटेड चल रहा है अपने ट्रेड की पेमेंट को लेके, अपने एक्सपोर्ट की पेमेंट को लेके। रशिया चाहता है कि इंडिया उनको चाइनीज युआन में पेमेंट करे, क्योंकि रशिया बड़ी क्वांटिटी में चाइना से इंपोर्ट करता है तो चाइनीज युआन में पेमेंट कर पाएगा, इंडिया रूपी में पेमेंट दे रहा है। तो कुल मिला के इस समय पे अगर इंडिया किसी रिजर्व करेंसी को सबसे ज्यादा मानता है तो वो कौन सी है? वो है यूएस डॉलर। इंडिया के लिए पॉलिटिकली और इकोनॉमिकली अगर यूएस डॉलर के अलावा किसी करेंसी को प्रमोट करने को फायदा है तो वो खुद की इंडियन रुपी को है, तो इंडिया युआन में पेमेंट नहीं कर रहा। तो इस हिसाब से भाई हमें ओवरऑल लॉन्गर टर्म में एक सस्टेनेबल तरीका ढूंढना पड़ेगा इंटरनेशनल ट्रेडिंग की पेमेंट करने का, क्योंकि अभी के लिए यूएस सैंक्शंस और यूरोप के जो सैंक्शंस है रशिया के ऊपर वो कंटिन्यू होने वाले हैं। तो हम यूएस या यूएस डॉलर या यूरो में तो पेमेंट कर नहीं पाएंगे, चाइनीज युआन में हम पेमेंट करना चाहते नहीं। उसके साथ एक कुछ और बातें बताई जा रही हैं। देखिए क्या है, यूएस गवर्नमेंट जो डेप्ट इशू करती है, ठीक है, उस डेप्ट की बहुत क्रेडिबिलिटी है पूरी दुनिया में। जी हाँ, यूएस गवर्नमेंट जो अपने बॉन्ड्स इशू करती है, उसके लिए पैसे लेती है, उसके ऊपर बहुत कम इंटरेस्ट रेट देती है यूएस की सरकार, लेकिन उसके बावजूद भी वो बॉन्ड पूरी दुनिया भर में खरीदे जाते हैं, क्योंकि यूएस सरकार की क्रेडिबिलिटी सबसे ज्यादा है। समझ गया बात को? तो डॉलर डिनोमिनेटेड एसेट्स पूरी दुनिया में फैले हैं। यूएस की सरकार फेडरल रिजर्व द्वारा जो इशू किए गए जो ट्रेजरी बिल्स है ना, उनकी पूरी दुनिया में डिमांड है, जिसको आप यूएस गवर्नमेंट डेप्ट भी बोलते हो। तो यूएस की करेंसी के लिए इसलिए भी वैल्यू है क्योंकि यूएस डॉलर डिनोमिनेटेड जो एसेट्स है ना, वो काफी हाई क्वालिटी के माने जाते हैं और पूरी दुनिया में उनकी यहाँ पे ट्रेडिंग होती है। चाइना की अगर आप बात करो तो चाइना के पास खुद उनके फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में बड़ी क्वांटिटी में यूएस डॉलर है। तो चाइना की जो इकोनॉमिक माइट है आज की डेट में फॉरेक्स के टर्म्स में, उनके फॉरेक्स में भी यूएस डॉलर एक बहुत बड़ा कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो इसीलिए अगर आप देखो तो लंबे समय तक यूएस डॉलर एक इंटरनेशनल रिजर्व करेंसी रहने वाला है और कोई भी दूसरी करेंसी आके यूएस डॉलर को रिप्लेस कर दे शॉर्टर टाइम पीरियड में तो कहीं ना कहीं ये नहीं होने वाला। ठीक है, तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही हैं। यूएस गवर्नमेंट डेप्ट की भी बड़ी हाई क्रेडिबिलिटी होती है, लोग उसको लेना चाहते हैं। यूएस फेडरल रिजर्व जब पैसा बांटती है, ओवरऑल उधार निकालती है कम सस्ते रेट पे, तो दुनिया भर के जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो यूएस डॉलर्स उधार पर उठाते हैं और दुनिया भर की कंट्रीज में you know invest करते हैं। तो उसी कंटेक्स्ट में यहाँ पे बताया जा रहा है कि इस समय पे पूरी दुनिया में यूएस डॉलर के अलावा सबसे क्रेडिबल करेंसी कोई भी नहीं है जो यूएस डॉलर को इतने बड़े स्केल पे टक्कर दे पाए। फिर अगला article, improve technology to detect IED, improve sorry improvised explosive device. ठीक है ना, अभी क्या हुआ है कि हमारे 10 जवान शहीद हो गए, एक सिविलियन ड्राइवर शहीद हो गया। एक वैन में जा रहे थे, एंटी माओइस्ट ऑपरेशन करने के बाद वहां पे बम फटा, आईईडी फटा। छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में 26 अप्रैल को मेटल रोड के नीचे खोद के इस पर्टिकुलर आईईडी को डाला गया था। ओके, राज्य की सरकार की पुलिस का बोलना है कि इस पर्टिकुलर एक्ट को कमीशन किया है communist party of India Maoist ने, हमारे जवान यहां पे शहीद हुए हैं। तो इससे आप समझ सकते हो कि ये जो इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोजिव डिवाइस हमारे सामने जो खतरा पेश कर रहे हैं, इस खतरे को बहुत सीरियसली लेना यहां पे जरूरी है। ओके, अगर आप देखो तो सरकार का यह क्लेम है कि माओइस्ट द्वारा किया गया वायलेंस कम हो गया, कम जरूर हो गया, लेकिन इस प्रकार का एक भी एक्टिविटी जब होती है ना तो बहुत बड़ा आप कह लो you know gloom सा छा जाता है। ओके, भले ही माओइस्ट की ताकत कम हो रही हो, भले उनके पास हथियार वगैरह कम हो रहा हो, भले उनका एरिया ऑफ ऑपरेशन कम हो रहा हो, उनका इन्फ्लुएंस कम हो रहा हो, लेकिन उसके बावजूद भी वो छोटी क्वांटिटी ऑफ आईईडी से हमारी आर्म्ड फोर्सेस को काफी नुकसान पहुंचा सकते हैं। और इसलिए रिसेंटली काफी टेंशन हो गई झारखंड के वेस्ट सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट में, जहां पे 7000 डेटोनेटेड रिसेंटली ऐसा हुआ है कि चोरी कर लिए गए हैं माओइस्ट के द्वारा। तो ये जो टेक्निकल इक्विपमेंट है ओवरऑल ये मॉइस्ट को एक बहुत बड़ा तगड़ा पुश देते हैं, उनकी ताकत को एक पुश देते हैं। और इसके बदले में भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस क्या कर सकती हैं? तो भैया भारतीय सिक्योरिटी फोर्सेस को टेक्निकल कैपेबिलिटी बिल्डअप करेगी जिससे इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को डिटेक्ट किया जा सके। आज की डेट में इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस में जो क्वांटिटी ऑफ मेटल होता है वो काफी कम होता है, तो ओवरऑल स्कैनर्स के थ्रू भी इन आईडीज को ढूंढ पाना बहुत मुश्किल होता है। फिर रोड और माइंस के मामले, मतलब रोडों के नीचे और ओवरऑल जो माइन डिटेक्टर होते हैं ये कहाँ पे कितने हैं इनको पता कर पाना भी काफी मुश्किल हो जाता है। ठीक है भाई, सर्च पार्टी कभी-कभी इनएक्यूरेट मेजरमेंट्स के चलते कहीं पे आईडी हो भी तो भी उसको मिस कर जाते हैं। ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार भी प्रॉपर एफिशिएंसी के साथ ढूंढ सकें इन इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को, ऐसा हमेशा होता नहीं है। देखिए कई बार क्या हुआ है कि सर्च एंड सर्वेलेंस ऑपरेशन में आईडी ढूंढ लिए जाते हैं, कई बार नहीं ढूंढे जाते और जो नहीं ढूंढे जाते हैं वो भी अगर फट गए तो काफी नुकसान पहुंचा सकता है, जैसा कि रिसेंटली हमने यहाँ पे देखने को मिला है। तो जरूरी यह है कि जो डेटोनेटर्स हैं आईईडी के, वो डेटोनेटर्स कौन बना रहा है उसकी ट्रैकिंग की जाए। तो इंडिया के अंदर जो जो डेटोनेटर्स बनाता है, इनफैक्ट इंडिया के अंदर जो भी इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस के डेटोनेटर्स अवेलेबल है उनके बॉक्स के ऊपर प्रॉपर प्रिंटेड मार्किंग होनी चाहिए, जिसमें मार्किंग नहीं है उनको अलाउ ही नहीं करना चाहिए। तो इससे कम से कम भारत सरकार ट्रैक कर सकेगी कि ये पर्टिकुलर इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस या डेटोनेटर आया कहां से था। ठीक है, उसके बाद ये जो मॉइस्ट है वो इंटरनेशनल रूल्स ऑफ वॉर को भी फॉलो नहीं करते हैं। अगर आप देखो तो जनवरी 2013 में एक जवान की ऑटोप्सी से पता चला कि मॉइस्ट ने उसकी बॉडी के अंदर इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइस छुपा रखा था उसके एब्डोमेन के अंदर। ये बेसिकली जेनेवा और हेग कन्वेंशन का वायलेशन है। नो डाउट दोस्तों, आप इन मॉइस्ट को इंटरनेशनल वॉर का पार्ट नहीं बता सकते, ये इंडिया की एक इंटरनल डिस्टर्बेंस है। बट ओवरऑल कहीं पे किसी भी प्रकार का आर्म्ड रेवोल्यूशन हो, उस पर्टिकुलर ग्रुप को जेनेवा और हेग कन्वेंशन को मानना चाहिए। और इस प्रकार से किसी जवान की बॉडी के अंदर ऐसे डेटोनेटर या बम वगैरह डाल देना, ये ग्रॉस वायलेशन है इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉज का, और ये वायलेशन मॉइस्ट को भी नहीं करना चाहिए। तो भारत सरकार को अपने चैनल से इनसे बातचीत करके बोलना चाहिए कि भाई ये जो आप कर रहे हैं ना, ये गलत है। ओके, पर प्रॉब्लम ये है ना दोस्तों, भारत सरकार जब एक्शन लेती है तो उसमें बहुत सारे इंटरनेशनल सैंक्शंस लग जाते हैं, बहुत सारे ह्यूमन राइट्स एब्यूजेस होते हैं। लेकिन जब मॉइस्ट ये एक्शन लेते हैं तो कोई यहाँ पे अब आज की डेट में ये कौन बोलेगा कि ह्यूमैनिटेरियन एक्शन नहीं है इन मॉइस्ट का? वो तो अजीब ही बात होगी ना, सबको पता है कि वो ये करने वाले हैं। भारत सरकार की जवान अगर ऐसा कुछ करें तो दस तरीके की बातें खड़ी कर दी जाएंगी, सुप्रीम कोर्ट में केस वगैरह फाइल हो जाएंगे। तो ये मॉइस्ट इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन लॉ को फॉलो नहीं करते हैं। हमारे जवानों को जब मन चाह रहा है, जैसे मन चाह रहा है, मार रहे हैं। हमें इसको रोकने के लिए क्या करना है? तो भाई अब ऑथर तो ये बोल रहा है कि आप मॉइस्ट से बातचीत करिए, उनसे बोलिए कि हेग कन्वेंशन को मानो। अब ये तो बड़ा अजीब सा लगा मुझे सुन के, भैया उनसे क्या ही बातचीत करोगे, वो जब इस प्रकार से बम उड़ा के हमारे जवानों को मार रहे हैं। हमें अपनी टेक्निकल कैपेबिलिटीज को डेवलप करना है ताकि इस प्रकार के इंप्रोवाइज्ड एक्सप्लोसिव डिवाइसेस को हम फटने से पहले ही ट्रैक कर सकें। फिर भैया अगला आर्टिकल हम लोग कौन सा डिस्कस करने वाले हैं, 2022 तेईस की फरवरी और मार्च के महीने में एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड डाटा में देखिए कुछ चेंजेस आ गए। ऐसा बताया जा रहा है कि फरवरी और मार्च के महीने में जो गुड ट्रेड का नंबर था ना 10 बिलियन डॉलर से ज्यादा रिवाइज हुआ है। जी हाँ, ऐसा बताया जा रहा है कि ओवरऑल एक्सपोर्ट इंपोर्ट पिछले साल का 2022-23 का तीन बिलियन डॉलर से कम हुआ है। लगभग इंपोर्ट भी तीन बिलियन डॉलर से कम हुआ है और जो एक्सपोर्ट है वो भी तीन बिलियन डॉलर से कम हुआ है। तो 2022-23 में पहले रिपोर्ट किया गया था टोटल एक्सपोर्ट 447.46 बिलियन डॉलर, अब रिपोर्ट किया जा रहा है वो है 444.4 बिलियन डॉलर। तो पहले जो हमें लग रहा था कि 2021-22 के रिस्पेक्ट में एक्सपोर्ट बढ़ा है 6%, वो एक्चुअली में बढ़ा है 5.3%। एक तो ये पर्टिकुलर इकोनॉमिक फिगर निकल के आ रहा है। उसके बाद इंपोर्ट के रिस्पेक्ट में इकोनॉमिक फिगर क्या निकल के आ रहा है कि भाई ओवरऑल 2021-22 में जो इंपोर्ट्स थे वो थे 714.24 बिलियन डॉलर और 2022-23 में हो गया वो 711.85 बिलियन डॉलर। तो जो इंपोर्ट में ग्रोथ देखने को मिला है वो 16.1% का देखने को मिला है। जो हमारी ट्रेड डेफिसिट है वो पहले एक्सपेक्टेड थी 40 बिलियन डॉलर, अब एक्सपेक्टेड है 40.8 बिलियन डॉलर। तो वैसे ओवरऑल साल के फिगर्स के रिस्पेक्ट में देखो तो आपको कोई बड़ा होलिस्टिक चेंज नजर नहीं आएगा, लेकिन मंथ वाइज निकाल के देखो तो फरवरी में जो गुड्स एक्सपोर्ट्स थे वो ओवरऑल अगर आप देखो तो 3.1 बिलियन डॉलर बढ़े हैं, लेकिन जो मार्च के आपके जो गुड्स एक्सपोर्ट्स हैं वो भाई तीन दशमलव जीरो तीन डॉलर बिलियन डॉलर घटे हैं। तो भाई फरवरी के गुड्स एक्सपोर्ट तीन बिलियन डॉलर बढ़े हैं, मार्च के गुड्स एक्सपोर्ट तीन बिलियन डॉलर घटे हैं। अब ओवरऑल इसका इंपैक्ट थोड़ा कम आ रहा है, लेकिन हाँ जो अकाउंटिंग हुई है फरवरी और मार्च के महीने की वो थोड़ी गड़बड़ा गई है। और गड़बड़ाने की वजह क्या बताई जा रही है, तो जो हमारा क्रूड ऑयल का एक्सपोर्ट हुआ है उसके फिगर्स की रिपोर्टिंग में कुछ गड़बड़ाई है। तो ऑथर यहाँ पे यही बोल रहा है कि भाई किसी भी पर्टिकुलर डाटा रिवीजन में अगर 500 मिलियन डॉलर से ज्यादा की अकाउंटिंग में चेंजेस आते हैं तो ये अपने आप में नॉर्मल नहीं माना जा सकता। मतलब कहीं ना कहीं आपकी अकाउंटिंग मेथडोलॉजी और कैलकुलेशन मेथडोलॉजी में कुछ ना कुछ फ्लॉ है। तो बस यही बताया जा रहा है इस न्यूज़ में, इतना ही है कि हाँ भाई हमारे कुछ ट्रेड फिगर्स बदले हैं, वो ट्रेड फिगर्स कैसे बदले हैं वो मैंने आपको बता दिया। तो ये जो एस्टिमेट निकल के आ रहा है इस एस्टिमेट के अंदर ओवरऑल 21-22 के रिस्पेक्ट में 22-23 में 5.3% का इंपोर्ट में बढ़ोतरी है, एक्सपोर्ट में बढ़ोतरी, पहले 447 बिलियन डॉलर था, 444 बिलियन डॉलर, और कुछ ज्यादा इसमें बताने के लिए है नहीं। आगे चलते हैं, एक न्यूज ये निकल के आ रही है, भारत सरकार ने यहां पे डिसाइड किया है कि एक all women marching and band contingent लेके आया जाएगा रिपब्लिक परेड 2024 की परेड में जो कर्तव्य पथ पे होगी। इसके लिए एक ऑफिस मेमोरेंडम इशू किया गया है 1 मार्च को, और इसमें यह बोला गया है कि वुमेन पार्टिसिपेंट, एक फुल वुमेन परेड यहां पे पार्टिसिपेट करेगी।
अब ओवरऑल आर्मी कंटिंजेंट्स का ये बोलना है कि रिपब्लिक डे परेड में इन्फेंट्री पार्टिसिपेट करती है और ज्यादातर जो इंडिया की इन्फेंट्री यूनिट्स है ना, ज्यादातर क्या सारी इन्फेंट्री यूनिट्स मेल डोमिनेटेड है, उसमें जो नीचे के जवान है वो भी मेल है, जो ऊपर के ऑफिसर है वो भी मेल है। तो ऐसी कोई इन्फेंट्री यूनिट है ही नहीं जिसमें पूरे फीमेल हो। इनफैक्ट ऑफिशियल लेवल पे भी फीमेल्स, आपको पता होना चाहिए दोस्तों, इन्फेंट्री यूनिट में अभी के लिए वुमेन का रिक्रूटमेंट ज्यादा नहीं हो रहा है, वुमेन का रिक्रूटमेंट टेक्निकल और बाकी फील्ड्स में हो रहा है। तो इस कंटेक्स्ट में किस प्रकार से सरकार ने डिसीजन लिया और उस डिसीजन को ग्राउंड लेवल पे कैसे इंप्लीमेंट किया जाएगा, उसके ऊपर यहां पे कुछ क्वेश्चंस हटाए जा रहे हैं। हालांकि मैं आपको बता दूं, रिपब्लिक डे परेड्स में वुमेन ऑफिसर्स लगातार पार्टिसिपेट करती हैं। वुमेन अग्निवीर्स जो कि अंडरगो कर रही हैं training naval contingent for the first time this year, ये भी ओवरऑल पहले पार्टिसिपेट कर चुकी है। मतलब वुमेन के कंटिजेंट्स, लेकिन ऑल वुमेन कंटिजेंट्स नहीं थे वो, वुमेन लेडेड लीडेड कंटिजेंट्स, मतलब पूरे के पूरे कंटिजेंट को वुमेन लीड कर रही है, इस प्रकार की परेड्स में पहले पार्टिसिपेट कर चुके हैं। बट हाँ, एक ऑल वुमेन कंटिजेंट पहली बार ये स्टेप लिया जा रहा है। अब इस स्टेप के ऊपर क्वेश्चन इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि all women infantry contingent India के अंदर कोई है ही नहीं और रिपब्लिक डे परेड पे इन्फेंट्री कंटिजेंट ही यहां पे ओवरऑल पार्टिसिपेट करता है, तो ये कैसे होगा, इस बात के ऊपर क्वेश्चन उठाया जा रहा है। फिर एक न्यूज यहां पे एक निकल के आ रही है, सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र की सरकार को डायरेक्शन दिए हैं कि तुम्हारी जितनी भी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज हैं जुलाई 18 तक उसमें सीसीटीवी कैमरा लग जाने चाहिए। तो केंद्र की सरकार को तीन महीने का टाइम दिया है, 18 जुलाई की डेडलाइन लगा दी है सुप्रीम कोर्ट ने। दिसंबर 2020 का जजमेंट था, सारी इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज के अंदर क्लोज सर्किट टेलीविजन कैमरा होनी चाहिए। और इसका बहुत नॉर्मल लॉजिक है दोस्तों, इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज का काम है ओवरऑल क्राइम को रोकना, और क्राइम को रोकने के लिए वो लोगों को धरते हैं, अरेस्ट करते हैं, क्वेश्चन करते हैं, डिटेंशन करते हैं। तो उस डिटेंशन के समय पे लोगों के ऊपर कोई अत्याचार तो नहीं हो रहा, इस बात को मॉनिटर करने के लिए और इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के ऑफिसर्स को मॉनिटर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने दिसंबर 2020 में ही बोला था कि इन सारी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के ऑफिस में प्रॉपर सीसीटीवी कैमरा होने चाहिए, लेकिन वो सीसीटीवी कैमरा लगे नहीं है, इसलिए केंद्र की सरकार, सॉरी, इसलिए सुप्रीम कोर्ट यहां पे केंद्र की सरकार को बोल रही है 18 जुलाई तक कैमरा लगाओ, और अगर नहीं लगाया तो secretary ministry of home affairs को हम शो कॉज करके पूछेंगे कि तुमने हमारे डायरेक्शंस को क्यों नहीं फॉलो किया। क्योंकि देखिए सारी investigative agencies home home ministry के अंदर आती हैं और होम मिनिस्ट्री का सबसे आला दर्जे का आईएएस ऑफिसर होता है सेक्रेटरी। तो अगर होम मिनिस्ट्री के अंदर जितनी भी आपकी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज है वहां पे सीसीटीवी कैमरा नहीं लगे तो हम आंसर पूछेंगे होम सेक्रेटरी से, और आंसर पूछने में सुप्रीम कोर्ट यहां पे एक फाइन, एक पीनल प्रोविजन भी लगा सकता है सेक्रेटरी के ऊपर, जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ी बात होगी। इस कंटेक्स्ट में यह भी देख लेते हैं दोस्तों कि कौन-कौन सी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी की बात हो रही है। याद रखिएगा केंद्र की सरकार के अंदर 10 इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज आती हैं मेनली। इनका मैंने डिटेल्ड ब्यौरा इस पर्टिकुलर अपनी PDF में दे दिया है। एक है नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर, उसके बाद आती है आपकी Intelligence bureau, research and analysis wing, फिर आपका सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, फिर national investigation agency, national intelligence grid, national crime record bureau, narcotics control bureau, directorate of revenue intelligence, bureau of police research and development, bureau of police research and investigation BPRD. तो बेसिकली ये ओवरऑल इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज हैं। इन इन्वेस्टिगेटिव एजेंसीज के बारे में ब्रीफ जानकारी मैंने इस पर्टिकुलर PDF में भी आपको मुहैया करा दी है। ठीक है भाई, फिर एक और न्यूज है यहाँ पे, Japan South Korea agree to take ties forward in a landmark regional shift. अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, देखिए पिछले 12 सालों में पहली बार कोई जापानीज प्राइम मिनिस्टर गया है सियोल में बातचीत करने के लिए। ठीक है ना भाई, तो फ्यूमियो किशिदा गए सियोल में और उन्होंने प्राइम मिनिस्टर यून सुक इयोल से बातचीत की। दोनों ने अपने बीच के ट्रेड रिलेशनशिप्स को, इंडस्ट्रियल रिलेशनशिप्स को बढ़ाने की बात की। बट थोड़े इश्यूज है दोस्तों, साउथ कोरिया और जापान के रिलेशनशिप में इशू है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर से पहले बहुत लंबे समय तक साउथ कोरिया के ऊपर जापान का राज था और इस राज के समय पे जापान ने साउथ कोरिया के ऊपर बहुत अत्याचार किए। ओवरऑल साउथ कोरिया के वर्कर्स को गुलाम बना के काम कराया गया, वर्कर्स बना के काम कराया गया जापानीज फैक्ट्रियों में, और जापान के सोल्जर्स ने साउथ कोरिया की बहुत लेडीज का सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन किया। तो इस बात को लेकर साउथ कोरिया के अंदर गुस्सा है कि जापान से हर्जाना मांगो, जापान से एक फॉर्मल अपोलॉजी मांगो, और बहुत लंबे समय से डिमांड हो रही है। और एक्चुअली में जापान ने चीजों को बहुत सुधारने की भी कोशिश की है। अगर आप देखो तो 1965 में एक एग्रीमेंट हुआ और उस एग्रीमेंट के तहत जापान की सरकार ने और जापान की प्राइवेट कंपनीज ने बोला कि हम इंडस्ट्रियली साउथ कोरिया की कंपनीज की बहुत मदद करेंगे। जी हां, बड़े लंबे समय तक दोस्तों 1965 के बाद जापान की कंपनियों ने, जापान की सरकार ने साउथ कोरिया की बहुत सी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड की। आज की डेट में साउथ कोरिया की इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट में जापान का एक बहुत बड़ा रोल रहा है। तो जापान का यह बोलना है कि ठीक है भाई, हम मानते हैं कि हमने पास्ट में आपके अगेंस्ट अत्याचार किए हैं, लेकिन हम उन अत्याचारों को अंडरगो करने का, हटाने के लिए हम बहुत कुछ कर चुके हैं। अब साउथ कोरिया के अंदर के जो लोग हैं वो लगातार जापान से हर्जाना मांगते रहते हैं। अभी अगर आप देखो तो 2018 में साउथ कोरिया की सुप्रीम कोर्ट ने जापानीज कंपनियों के ऊपर हर्जाना लगा दिया। बोला कि दो जापानीज कंट्री मित्सुबिशी और निप्पॉन स्टील 15 विक्टिम्स ऑफ फोर्स लेबर को हर्जाना देंगे। अब इस बात को लेकर जापान नाराज हो गया। साउथ कोरिया के जो लोग हैं ना, वो जापान से इंटरेस्टिंगली बहुत नाराज है। उनका यह बोलना है कि जापान ने हमारे ऊपर बहुत लंबे समय तक अत्याचार किया, इनको हर्जाना देना चाहिए, इनको माफी मांगनी चाहिए। जापान बोल रहा है भाई कितने लंबे समय तक वही बात लेके बैठे रहोगे। जापान ने बोला कि हमने मदद करने के लिए 1965 में आपकी इंडस्ट्रीज को इतनी मदद दी, आपने इतना इंडस्ट्रियल प्रोग्रेस करी है, हमने आपके लिए आपकी मदद की, तो अब खत्म करो इस बात को। तो रिसेंटली हुआ क्या, मार्च 2023 में जब साउथ कोरिया के प्राइम मिनिस्टर गए जापान के अंदर तो वहां पे एक डील साइन की गई, ठीक है ना भाई। और उस पर्टिकुलर डील में यह बोला गया कि भाई ज्वाइंट फंडिंग होगी। ज्वाइंट फंडिंग कैसे होगी? वो कंपनीज जिन्होंने जापान के साथ 1965 के एग्रीमेंट में बेनिफिट किया है, वो कंपनी यहां पे साउथ कोरिया की जो लोग हर्जाना मांग रहे हैं जापान से, उनको पैसा देंगी। और जापान की कुछ कंपनी अगर इस पर्टिकुलर फंड में वॉलंटरीली डोनेट करना चाहती है तो वो कर सकती है। इस बात को लेकर साउथ कोरिया के लोग भड़क गए। साउथ कोरिया के लोगों ने बोला कि हम तो कंपनसेशन जापान से मांग रहे हैं ना, और तुम उल्टा साउथ कोरिया की कंपनी से हमको कंपनसेशन दिला रहे हो। जापान बोल रहा है कि ये जो साउथ कोरिया कंपनी कंपनसेशन देंगी, इनको खड़ा करने में हमने ही मेजर रोल प्ले किया है, तो ये कंपनसेशन नहीं दे रही, हम ही कंपनसेशन दे रहे हैं। तो काफी बवाल है। साउथ कोरिया के अंदर के लोग साउथ कोरिया की सरकार से नाराज हैं कि उन्होंने जापान के साथ मांडवली कर रही है। जापान बोल रहा है कि 1965 के एग्रीमेंट के थ्रू हम तुम्हारी इकोनॉमिक डेवलपमेंट में मेजर रोल प्ले कर चुके हैं, हम तुम्हें ऑलरेडी बहुत अमीर बना चुके हैं, अब और हर्जाना देने का मतलब बनता नहीं है। और दबे शब्दों में जापान ने यह भी बोल दिया है कि हम माफी भी नहीं मांगेंगे। साउथ कोरिया के लीडर्स बोल रहे हैं कि चलो मिट्टी पाओ, खत्म करो, तुमने हमारी इकोनॉमिक मदद की है, तो जिन कंपनी ने तुमसे इकोनॉमिक बेनिफिट किया वो लोगों को हर्जाना दे देंगे। साउथ कोरिया के लोग बोल रहे हैं कि हम साउथ कोरिया की कंपनी पैसा नहीं लेंगे, हमें तो जापान की कंपनी पैसा दे रही है। जापानी कंपनियां बोल रही है कि हम पैसा देंगे, वॉलंटियरली देंगे, इस फंड में वॉलंटियरली पैसा डाल देंगे। तो ये जो ज्वाइंट फंडिंग हो रही है ओवरऑल विक्टिम्स की, सर्वाइवर्स की, उसके अगेंस्ट भी साउथ कोरिया के लोग यहाँ पे आवाज उठा रहे हैं। तो साउथ कोरिया वर्सेस जापान वाला मुद्दा लीडर सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, बट लोगों के अंदर ग्रीवेंसेस हैं। साउथ कोरिया के जो नेटिव लोग हैं वो ओवरऑल इस प्रकार के एग्रीमेंट को पसंद नहीं कर रहे। और केरला से एक बहुत ही अनफॉर्चुनेट न्यूज निकल के आ रही दोस्तों, 22 लोगों की जान चली गई मलापुरम की एस्चुरी में डूब के। इससे मेरा एक एक्सपीरियंस मुझे याद आता है दोस्तों, मैं ओवरऑल 2016 के लगभग, 2016-17 के लगभग कोवलम गया था। कोवलम के पास एक पूवार एस्चुरी थी। पूवार एस्चुरी में एक बोट पे मैं बैठा, वो बोट एक साइड टिल्टेड थी, हम दो ही लोग थे बोट पे, और जब बिल्कुल समुद्र के बीच में बोट पहुंच गई, हमारे पास प्रॉपर लाइफ जैकेट भी नहीं थी, तब मुझे पता चला कि ओवरऑल अगर ये बोट डूबी तो बचेंगे नहीं। तो यहां पे जो हुआ है ओवरऑल मलापुरम में, एक बोट जिसकी कैपेसिटी 25 थी उस पर 50 लोग बैठे हैं, सबने प्रॉपर तरीके से लाइफ जैकेट्स भी नहीं पहन रखी थी और इतनी बड़ी ट्रेजेडी यहाँ पे हो गई। तो डिजास्टर मैनेजमेंट के रिस्पेक्ट में बहुत बड़ी चीज़ है। इस प्रकार की एस्चुरीज में प्रॉपर आप कह लो सेफ्टी सेफगार्ड्स क्यों नहीं लिए जाते हैं, कैसे 25 की बोट पे 50 लोग बैठ गए, कैसे उनके पास प्रॉपर तरीके से लाइफ जैकेट्स नहीं थी, ये कुछ ऐसे सवाल हैं जिनका जवाब देना पड़ेगा। सरकारें हर्जाना तो अनाउंस कर देती हैं, बट ह्यूमन लाइफ को आप कभी पैसों से कंपनसेट नहीं कर सकते। So thank you for watching friends, I hope आपको कुछ ना कुछ आज की इस पर्टिकुलर वीडियो में सीखने को मिला होगा। अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग से लेक्चर को शेयर करें। Have a great day friends, good bye, ध्यान।